Hello everyone, welcome to Chirags SQL Server DBA Tutorial. In this video we are going to learn how to remove database log shipping in SQL Server. हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम लोग database को रिमूव करेंगे log shipping कॉन्फ़िगरेशन से। ऑलरेडी हम लोग प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं log shipping कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं, और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि उसको कैसे हम लोग रिमूव करेंगे। तो log shipping जो करते हैं हम लोग उसको रिमूव कर सकते हैं हम लोग एस एस एम एस जो SQL Server Management Studio है उसका यूज करते हुए। बहुत सारा <coughs> सिंपल ऑप्शंस है, उसके थ्रू हम लोग log shipping को क्या बोलते हैं डिजेबल करेंगे log shipping कॉन्फ़िगरेशन को। तो इसमें हम लोग तीन चीज़ सीखेंगे, status of log shipping, log shipping का स्टेटस क्या है, रिमूव कैसे करेंगे हम लोग log shipping से database को, एंड log shipping को कैसे रिमूव करेंगे। एंड तीसरा है जो सेकेंडरी database होता है, हम लोग जानते हैं कि log shipping में वो database या तो स्टैंड बाय मोड में होता है या तो रिकवरी मोड में होता है। हमेशा हम लोग रिकवरी मोड में ही मैक्सिमम लेते हैं, तो रिकवरी मोड से उसको हम लोग एक्सेसिबल मोड, मतलब नॉन रिकवरी मोड में होता है, उसको हम लोग एक्सेसिबल रिकवरी मोड में कैसे हम लोग करते हैं। तो सिंपल स्टेप्स है, हम लोग चलते हैं उस स्टेप में। सबसे पहले हम लोग SQL Server Management Studio open कर लिए। मेरे पास दो SQL Server Management Studio है। लेफ्ट साइड में हम क्या करेंगे, प्राइमरी database है उसको हम कनेक्ट करेंगे। तो मेरा ये प्राइमरी database है। मेरे पास एक्चुअली एक, एक ही सिस्टम में दो database इंस्टांस रन कर रहा है। एक का नाम मैंने रखा है प्राइमरी डीबी एंड दूसरे का नाम रखा है सेकेंडरी डीबी। तो हम मेरा प्राइमरी डीबी को हम लॉगिन करते हैं, ठीक है। इधर हम सेकेंडरी database को लॉगिन कर लेते हैं, ठीक। तो इधर देखते हैं मेरा database ये है जो log shipping में है। इधर भी एक्सपेंड करके देते हैं, मेरा database ये रिस्टोरिंग मोड में है। तो ये काम कैसे करता है प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं। हम एक बार जॉब्स को एक्सपेंड करते हैं। यहाँ का काम क्या है, ये अलर्ट जॉब है एंड बैकअप जॉब है। तो ये जो मेरा log shipping जॉब्स जो बैकअप जॉब क्रिएट होता है, ये जॉब क्या करता है, database का बैकअप ले बनता है, ट्रांजैक्शन का बैकअप बनता है और उसको इस पर्टिकुलर फोल्डर में ये हर दो मिनट में ऐड करते जाता है। और तब क्या होता है कि ये काम इसका कंप्लीट हुआ। कंप्लीट होने के बाद सेकेंडरी database में भी मेरा जॉब्स रन होता है। जब हम कॉन्फ़िगर करते हैं ऑटोमेटिक ये क्रिएट होता है, थ्री थ्री जॉब्स क्रिएट होता है। पहला अलर्ट के लिए, अगर नहीं काम करेगा मेरा रिस्टोर या कॉपी तो ये अलर्ट देगा। एंड सेकेंड है मेरा कॉपी। कॉपी क्या करेगा, यहाँ से डेटा इस पर्टिकुलर फोल्डर से मेरा database, एक सेकेंड मैं एक ओपन कर लेता हूँ इसको, न्यू विंडो, ये बैकअप। तो ये मेरा लेफ्ट राइट कर लेते हैं। तो ये मेरा क्या है, बैकअप के लिए है। और यहाँ से बैकअप क्या होता है, ऑटोमेटिक ये कॉपी होगा। देखिए 400 तक मेरा इधर हो चुका है। एवरी टू मिनट्स हम टाइम दिए हैं, तो टू मिनट्स के बाद इधर जब फिफ्टीन सिक्स पे ये क्रिएट हुआ है, ये एट पे इधर आ जाएगा। मतलब ये जो दो मिनट का डिले है वो दो मिनट का डिले इधर दिखेगा। तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। ट्रांसफ़र होने के बाद क्या हो जाएगा, मेरा और एक जॉब चलता है मेरा रिस्टोर का। तो ये जॉब्स का स्टेटस हम लोग यहाँ पर व्यू करके हम लोग हिस्ट्री में देख लेते हैं। तो ये जॉब्स मेरा अभी तक सब करेक्ट है, यहाँ पर तो टिक लगा हुआ है, एवरीथिंग इज करेक्ट। अगर कोई एरर होता तो ये मेरा क्रॉस में दिखता, ठीक है। तो ये मेरा बैकअप जॉब्स मेरा सक्सेसफुली हो रहा है। कॉपी जॉब को भी देख लेते हैं उसका हिस्ट्री स्टेटस। तो ये मेरा कॉपी जॉब्स है एंड ये मेरा रिस्टोर जॉब्स है। तो ये मेरा सब कुछ रन कर रहा है। अब क्या करते हैं कि हम बैकअप का स्टेटस देख, इसका log shipping का स्टेटस देख लेते हैं। तो यहाँ पर प्रॉपर्टीज में गए, log shipping transaction log shipping में हम लोग क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं कि मेरा क्या है, log shipping जो प्राइमरी database है उसका इनेबल है, कॉन्फ़िगरेशन मेरा इनेबल है। ये हर दो मिनट में मेरा बैकअप जो है वो क्रिएट करता है, ठीक है, ट्रांजैक्शन क्रिएट करता है और उसके बाद क्या करेगा, ये सेकेंडरी database में यहाँ पर क्रिएट करता है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें रिमूव करना है log shipping से। तो हम क्या करते हैं, इंस्टांस को सेलेक्ट किए, देन यहाँ पर ऑप्शन आता है रिमूव, रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन है मेरा कि क्या बोलता है, removing secondary database delete all the related copy and restore job. तो ये देखिए यहाँ पर मेरा दो जॉब्स है, कॉपी एंड रिस्टोर, तो ये दोनों हम येस करते हैं, देन ओके करते हैं, तो मेरा सक्सेस हो गया। अब यहाँ पर आकर रिफ्रेश करके देखते हैं जॉब्स को, तो मेरा फोर जॉब्स दिख रहा दिख रहा था, वो जॉब्स मेरा से रिमूव हो गया। अब रिमूव होने के बाद हम मेरा काम क्या बचता है, इसको ऑनलाइन करना। अभी भी इसको ट्राई करेंगे एक्सेस का तो एक्सेसिबल नहीं होगा, अगर रिफ्रेश करोगे तभी ये रिस्टोरिंग मोड में ही दिखेगा। मेरा तो यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिए हम इसको। अब इसको हम पर्टिकुलर लास्ट जो ट्रांजैक्शन है उसके साथ रिस्टोर करेंगे। तो राइट क्लिक कीजिए, देन टास्क में जाइए, देन यहाँ पर रिस्टोर, रिस्टोर के बाद यहाँ ट्रांजैक्शन लॉग, ट्रांजैक्शन लॉग में क्लिक करते हैं, फ्रॉम डिवाइस सेलेक्ट करते हैं, ऐड करते हैं, देन उसका पर्टिकुलर पाथ, तो पाथ हमें पता है यहाँ पर लॉग रिसीव में जो सबसे लेटेस्ट जो बैक है उसको उसको सेलेक्ट करते हैं, देन ओके करते हैं, ओके। देन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर ये ऐड हो गया, ठीक है। देन यहाँ पर ऑप्शन में गए, ऑप्शंस में यहाँ पर कर देते हैं हम लोग नो रिकवरी नहीं, विथ रिकवरी होगा, क्योंकि रिस्टोरिंग मोड में नहीं होगा, ठीक है, विथ रिकवरी, देन ओके। तो मेरा database log shipping store successfully, then यहाँ पर क्लिक करते हैं ओके। तो अब देखिए यहाँ पर रिस्टोरिंग वाला हट गया। अब रिफ्रेश करके देख लेते हैं हम लोग, log shipping हट गया। अब यहाँ पर हम लोग अगर क्वेरी चला के देखते हैं तो मेरा database एक्सेसिबल है। अगर इस बीच में कोई भी ट्रांजैक्शन आता, कोई भी इधर एंट्री आता, तो ऑटोमेटिक वो आके यहाँ पर रिस्टोर हो जाता और वहाँ पे यहाँ पे मेरा डेटा मिल जाता। तो इस तरह से हम लोग log shipping को log shipping को डेटा मतलब रिमूव करते हैं कॉन्फ़िगरेशन को, एंड इसको हम लोग ऑनलाइन करते हैं। तो ये थ्री काम मतलब तीन काम हम लोग यहाँ पर सीखे। सो आप hope this will help. Thank you for watching.